गुणन के नियमों के प्रयोग से भाग देना। आइए अब गुणन के नियमों के प्रयोग से भाग देना सीखें। 18 को 3 से भाग देंगे तो परिणाम क्या होगा? हम 18 को निम्नलिखित तरीके से भी लिख सकते हैं। 3 गुणा बराबर 18। हम जानते हैं कि 3 को 6 से गुणा करने पर गुणनफल 18 होगा। अतः 18 को 3 से भाग देंगे तो परिणाम 6 होगा। इसी तरह 22 को 2 से भाग को निम्नलिखित तरीके से लिखा जा सकता है। 2 गुणा बराबर 22। हम जानते हैं कि 2 का 11 से गुणा करने पर गुणनफल 22 होता है। इसलिए 22 को 2 से भाग देने पर परिणाम 11 होगा।